हमारा वायुमंडल। रात का समय, सभी छत पर बैठे बातें कर रहे हैं। महेश के हाथ में दूरबीन है। वह उससे आकाश के तारे देख रहा है।
महेश भैया, मुझे भी दिखाओ ना, मैं भी गिनकर देखूंगी कि आसमान में कितने तारे हैं।
प्रिया, रुक जाओ, तुम अभी छोटी हो, पहले मुझे गिनने दो।
मैं छोटी हूँ तो तुम दादाजी को यह दूरबीन दे दो ना, वे तो तुमसे बड़े हैं। दादाजी, आप गिनकर बताइए ना कि आसमान में कितने तारे हैं। माँ कहती है कि आसमान में इतने तारे हैं जितने मेरे सिर पर बाल। क्या यह ठीक है?
नहीं।
ओ, तो माँ को भी नहीं पता।
माँ को क्या, मुझे भी नहीं पता, किसी को भी नहीं पता।
दादाजी, देखिए, वहां सात तारे बहुत कम अंतर पर दिख रहे हैं। क्या उसे ही सप्तर्षि कहते हैं?
हाँ, और वह देखो बच्चों, जो तारा सबसे ज्यादा चमक रहा है वह ध्रुव तारा है।
दादाजी, ये तारे हमसे कितनी दूर होंगे? क्या हम पिकनिक मनाने नहीं जा सकते किसी तारे पर?
<laughs> पागल हो गई है, पिकनिक मनाने जाएगी करोड़ों मील दूर। वहां ना सांस लेने के लिए हवा है और ना खाने के लिए रोटी। जाएगी कैसे?
हम रोटी के साथ-साथ हवा भी भर कर ले जाएंगे।
चुप कर, हवा भी ले जाएंगे। दादाजी, हवा आसमान में कितनी दूर तक है? हवा पृथ्वी के चारों ओर आवरण बनाए हुए है। धरती से 80 किलोमीटर की ऊंचाई तक हवा एक जैसी रहती है। उससे ऊपर तरह-तरह की गैसों की पट्टियां हैं। हाँ हाँ, मैं जानता हूँ। पृथ्वी से 16 किलोमीटर ऊपर तक का वायुमंडल ट्रोपोस्फियर कहलाता है। इसमें धूल, बादल और सांस लेने वाली हवा होती है।
दादाजी, बच्चों की परियां कहाँ रहती हैं? वे तो उससे ऊपर सितारों के आसपास रहती हैं ना?
चुप रह, परियां वरियां कुछ नहीं होती। 16 किलोमीटर से ऊपर तो बादल भी नहीं होते। 16 किलोमीटर से 50 किलोमीटर तक के घेरे को स्ट्रेटोस्फियर कहते हैं। इसमें 79% नाइट्रोजन गैस और 21% ऑक्सीजन गैस होती है। इसी घेरे के कारण आकाश का रंग नीला दिखाई देता है।
तो हमारी परियों की कहानी झूठी है क्या?
हाँ बेटी, ये कहानियां तो छोटे बच्चों को बहलाने के लिए होती हैं। महेश ठीक कहता है, 50 किलोमीटर से 85 किलोमीटर तक का घेरा मेसोस्फीयर कहलाता है। इस घेरे में ऑक्सीजन, हीलियम और हाइड्रोजन के साथ-साथ ओजोन नाम की गैस भी होती है।
ओजोन गैस क्या होती है दादाजी?
ओजोन ही तो हमें बचाती है। ओजोन ना हो तो हम सब जल जाएं। इन गैस की परत से ऊपर यानी 85 से 130 किलोमीटर तक के घेरे को थर्मोस्फीयर कहते हैं। इस घेरे में तापमान बहुत अधिक होता है। ओजोन की परत इस तापमान को धरती पर आने नहीं देती है।
अरे बाप रे, अगर ओजोन गैस खत्म हो गई तो हमारा क्या होगा?
इसीलिए तो हमें ओजोन को बचाना है। प्रदूषण फैलाने से ओजोन के समाप्त होने का डर बना रहता है। चलो आज हम प्रण करते हैं कि हम प्रदूषण नहीं फैलाएंगे, ओजोन गैस को बचाएंगे। बच्चों, अब सोने का समय हो गया। बाकी कहानियां कल।
गुड नाइट दादाजी। गुड नाइट दादाजी।